दोस्तों अक्सर हम लोग इस प्रॉब्लम का सामना करते हैं, आइए वो प्रॉब्लम जान लेते हैं। जैसा अभी आप देख रहे हैं हमारे पास ये वैल्यू दी गई है, यहाँ सीरियल नंबर है, नेम है, प्रोडक्ट नेम है, जनवरी है, फरवरी है, मार्च है, अप्रैल है। यानी ये एम्प्लॉय ने इस प्रोडक्ट को जनवरी में इतना सेल किया, फरवरी में इतना सेल किया, मार्च में इतना और अप्रैल में इतना। इसी तरह हमारे पास डेटा दिए गए हैं। अभी हम यहाँ इक्वल टू करेंगे सम, ठीक है। हमने इस पूरे रेंज को सिलेक्ट किया, यहाँ से यहाँ तक मैंने इस पूरे रेंज को सिलेक्ट किया तो हमारे पास क्या आ गया, जनवरी में टोटल इतना सेल हुआ, ठीक है। मैंने इसको यहाँ से ड्रैग कर दिया तो इसी तरह हमारे पास फरवरी, मार्च और अप्रैल का टोटल सम आ गया। अभी हमारी प्रॉब्लम क्या है, मान लीजिए हमको यहाँ से यहाँ तक के रो को हाइड करना है और हम चाहते हैं कि जो हमारा सम हो इन चारों रो का सम ना होकर आए, ठीक है। हम हाइड कर दिए तो अभी आप देख रहे हैं हमारे पास जो हाइड रो है उनका भी सम यहाँ पे आ रहा है। ये हमारी पहली प्रॉब्लम है। चलिए हम अपने दूसरी प्रॉब्लम की ओर बढ़ते हैं। अब हमारा दूसरी प्रॉब्लम क्या है, अगर आपको बोल दिया जाए रमेश ने टोटल कितने सेल किए हैं उसका हमें बताइए, तो आप क्या करते हैं, फिल्टर लगाते हैं, डेटा पे जाते हैं और फिल्टर अप्लाई करते हैं और यहाँ से आप रमेश को मान लीजिए आपने सेलेक्ट किया रमेश, ठीक है। तो अभी आप देख रहे हैं रमेश का भी टोटल सेल देखिए 345 आ रहा है, लेकिन आप अगर इसे सम करेंगे तो आएगा रिजल्ट 90। इसी तरह हमारा फरवरी में 499, मार्च में 569, अप्रैल में 600, यानी ये पूरे वैल्यू का सम करके मुझे दे रहा है। ये हमारी दूसरी प्रॉब्लम है। आइए हम अपनी तीसरी प्रॉब्लम जान लेते हैं। अभी मान लीजिए हमारे पास ये वैल्यू है, as it is same value है ये भी, लेकिन इसमें क्या है, कुछ एरर वैल्यूज अवेलेबल हैं, ठीक है। अब हम इसमें सम करेंगे इक्वल टू सम, ठीक है। हमने नंबर यहाँ से यहाँ तक के नंबर को सेलेक्ट किया, ब्रैकेट बंद और इंटर, तो आप देख रहे हैं हमारे पास ये एरर वैल्यूज आ गई है, हमारे पास रिजल्ट नहीं आ रहा है, तो हमारे पास रिजल्ट नहीं आ रहा। तो इन सारे प्रॉब्लम का सोल्यूशन हम आपको इस लेसन में प्रोवाइड कर देने वाले हैं। तो आइए अपने लेसन की ओर मूव करते हैं। Namaskar Dosto, आज हम इस लेसन में बात करने वाले हैं एग्रीगेट फॉर्मूले के बारे में। इस फॉर्मूले का यूज आप किस सिचुएशन में करेंगे, किस कंडीशन में करेंगे, ये तो आपको पता ही चल गया होगा, लेकिन ये फॉर्मूला कितना पावरफुल है इस Video को देखने के बाद आपको पता चल जाने वाला है। तो आइए अपने लेसन की ओर चलते हैं। अभी हमारी प्रॉब्लम क्या थी पहली कि हम अगर यहाँ सम कर रहे थे तो अभी आप देखिए हमारा ये सम आ गया था, लेकिन हम जैसे ही कुछ रो को हाइड कर रहे थे, यहाँ से जैसे मैंने रो हाइड किया, लेकिन फिर भी आप देख रहे हैं हमारा ये टोटल वैल्यू का ही सम आ रहा। तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना है, इक्वल टू आप करेंगे एग्रीगेट, ठीक है। तो यहाँ आ रहा है फंक्शन, आप कौन सा फंक्शन परफॉर्म करना चाहते हैं, या तो आप सम करना चाहते हैं, एवरेज निकालना चाहते हैं, काउंट करना चाहते हैं, मैक्स निकालना चाहते हैं, मिन निकालना चाहते हैं, बहुत से सारे इसके अंदर फॉर्मूले दिए गए हैं। तो हमें क्या करना है, सम, तो हम डाउन एरो से नीचे आएंगे और सम पे जाएंगे और टाइप कर देंगे तो ये सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कॉमा, तो हमारा सबसे पहला क्या है, ignore nested sub total and aggregate function, ठीक है। दूसरा क्या है, ignore hidden rows nested sub total and aggregate function. दोस्तों इन चारों का यूज ना के बराबर है, क्योंकि हमारे वैल्यू में ये सारे कंडीशन तो है नहीं, तो excel में इन चारों का यूज ना के बराबर होता है, आपको इसे इग्नोर कर देना है। हमारा मेन क्या है, ये लास्ट वाला चार, ignore nothing, ignore hidden rows, ignore error values and ignore hidden rows and error values. तो अभी हमें क्या करना है, अभी हमारा प्रॉब्लम था कि हम रो को जो हाइड कर रहे थे उसका सम ना आए, तो हम क्या करेंगे, डाउन एरो से आएंगे पांच पे, क्योंकि यहाँ लिखा देखिए इग्नोर हिडन रोज, तो इस पर हम टैप करेंगे तो ये सेलेक्ट हो जाएगा, कॉमा, अरे हम इसे सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, ब्रैकेट बंद और इंटर। तो अभी आप देखेंगे हमारे पास हमारा 345, ठीक है। मैं यहाँ से यहाँ ड्रैग कर दूंगा पूरा, ठीक है। अभी आप ध्यान देखिएगा ये 345 है। अब हम मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक के रो को हाइड करते हैं, ठीक है, तो ये देखिए हमारा रिजल्ट आ गया 233, 368, 413, 404, ठीक है। तो इसने सिर्फ इतने ही वैल्यू को सम किया है और रिजल्ट आया 233, ठीक है। इसने हिडन रो को इग्नोर कर दिया। तो अगर आपकी ऐसी सिचुएशन बनती है, कंडीशन बनती है, तो आप इस टाइप से फॉर्मूले का यूज़ करेंगे, ठीक है। दूसरी प्रॉब्लम हमारी क्या थी, अभी मैं रो को अनहाइड करूँगा, सेलेक्ट करूँगा और अनहाइड करूँगा, ठीक है। तो हमारी प्रॉब्लम क्या थी, हम यहाँ फिल्टर लगाते थे। अभी हमसे पूछा गया था रमेश ने टोटल कितना सेल किया, तो हम यहाँ फिल्टर लगा के रमेश को सेलेक्ट किए थे। तो अभी आप देखिए जैसे मैं रमेश को सेलेक्ट करूँगा तो देखिए रमेश ने 90 सेल किए। उस समय 345 यहाँ आ रहा था, क्योंकि हमने यहाँ क्या किया है, हिडन रो को इग्नोर कर दिया। तो जैसे ही हमने फिल्टर लगाया तो रो तो हमारी हाइड होगी होगी, क्योंकि फिल्टर ने क्या किया, जहाँ जहाँ रमेश था उसको यहाँ फिल्टर करके लेकर आ गया, तो उसमें हमारी कुछ रो भी हाइड हो जा रही है। तो उस सिचुएशन में आप देखिए एग्रीगेट फॉर्मूले का यूज़ करेंगे। ये क्या करेगा, हिडन रो को इग्नोर कर देगा, जो वैल्यू इसके सिर्फ सामने दिखेगी सिर्फ उसको ही सम करेगा, ठीक है। तो इसने देखिए सिर्फ इतने को ही सम किया, यहाँ भी इसने ऐसा ही किया और यहाँ भी और यहाँ भी, ठीक है। तो इतना कॉन्सेप्ट आपको क्लियर है। अगर आपके डेटा में हिडन रोज हैं और आप उसे इग्नोर करना चाहते हैं तो उस समय आप एग्रीगेट फॉर्मूले का यूज़ करेंगे। चलिए अपने तीसरे प्रॉब्लम की ओर बढ़ते हैं। अभी आप देख रहे थे हमारे वैल्यू में यहाँ एरर मैसेज है, हमने सम किया तो ये हमारा रिजल्ट नहीं आ रहा था, ठीक है। तो इस सिचुएशन में आप क्या करेंगे, इक्वल टू एग्रीगेट फॉर्मूले का यूज़ करेंगे, ठीक है। हमें क्या करना है, सम, तो हम डाउन एरो से आएंगे सम पे और टैब प्रेस कर देंगे तो ये हमारा सम वाला एक्शन एक्टिव हो गया है। कॉमा ऑप्शन, अब हमारा ऑप्शन आ गया कि क्या करना चाहते हैं आप, ignore nothing, ignore hidden rows, तो हम इसमें हमारा हिडन रोज तो है नहीं, इग्नोर एरर वैल्यूज़, तो हम क्या करेंगे, डाउन एरो से आएंगे 6 पे, इग्नोर एरर वैल्यूज़ और टैप करेंगे तो सेलेक्ट हो गया। कॉमा रेफरेंस मांग रहा है तो हम यहाँ से यहाँ तक को रेफरेंस को सेलेक्ट कर लेंगे, ब्रैकेट बंद और इंटर। तो अभी आप देखिए इसने क्या किया, इस एरर वैल्यू को इग्नोर करके हमें सम दे दिया। यही हम ड्रैग कर देंगे तो सारी जगह हमारा सेम हो गया, ठीक है। तो इतना आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है। अगर आपके वैल्यू में एरर मैसेज है और आप सम करना चाहते हैं तो उस समय आप एग्रीगेट फॉर्मूले का यूज़ करेंगे, ठीक है। अब हमारी चौथी प्रॉब्लम क्या हो सकती है, ध्यान से समझिएगा। अब मान लीजिए आपके वैल्यू में एरर वैल्यू भी है और कुछ रो भी हाइड है और आपको रिजल्ट क्या चाहिए, उस वैल्यू को इग्नोर करे और हिडन रो को इग्नोर करे और मुझे उसका सम दे। मान लीजिए मैंने यहाँ से यहाँ तक के रो को हाइड कर दिया, ठीक है, हाइड कर दिया हमने, और अब हम चाहते हैं कि जो हमारा रिजल्ट यहाँ आए वो हिडन रो को इग्नोर कर दे, उसका मुझे सम नहीं करना है और इस एरर वैल्यू को इग्नोर कर दे। तो हम क्या करेंगे, इक्वल टू एग्रीगेट फंक्शन क्या, हमें सम करना है तो हम यहाँ 9 पे जाएंगे और टैप करेंगे तो सेलेक्ट हो जाएगा, कॉमा इग्नोर, यहाँ सबसे लास्ट में है ignore hidden rows and error values. तो ये क्या करेगा, हिडन रो को भी इग्नोर करेगा और एरर वैल्यूज दोनों को इग्नोर करेगा। हम टैप करेंगे तो एक्टिव हो जाएगा और हम रेफरेंस सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, ब्रैकेट बंद और इंटर। तो देखिए इसने दोनों को इग्नोर किया और रिजल्ट आपके सामने दे दिया। आप चाहे सम कर सकते हैं, इतना ही रिजल्ट आएगा, ठीक है।
अब हमारा चौथा कंडीशन क्या हो सकता है, मान लीजिए मुझे कुछ भी इग्नोर नहीं करना है तो आप क्या करेंगे, इक्वल टू एग्रीगेट, ठीक है, फंक्शन आप क्या लेंगे, क्योंकि आपको सम करना है तो आप सम को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, कॉमा फंक्शन यहाँ लिखेंगे इग्नोर नथिंग, तो ये क्या करेगा, एकदम सम फॉर्मूला की तरह वर्क करेगा। आप करके देखिए, मैंने इसे सेलेक्ट किया, टैब प्रेस किया, सेलेक्ट हो गया, रेफरेंस मैंने यहाँ से यहाँ तक के रेफरेंस को सेलेक्ट किया, ब्रैकेट बंद और एंटर, तो देखिए ये 345 आ गया, ठीक है। अब मैं रो को हाइड करूँगा, देखिए ये सम देखिए 345 ही रखेगा, ये एकदम एग्जैक्ट सम फॉर्मूले की तरह वर्क कर रहा है, ठीक है। तो आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से एग्रीगेट फंक्शन के अंदर जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं उसको सेलेक्ट करके उस तरह परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं यहाँ लगाता हूँ इक्वल टू एग्रीगेट, ठीक है, तो हमारा सबसे पहला क्या है फंक्शन, एवरेज है, काउंट है, मैक्स है, मिन है, प्रोडक्ट। अगर आपको काउंट करना है तो आप क्या करेंगे, काउंट को सेलेक्ट करेंगे, जैसे मैंने काउंट को सेलेक्ट किया, ठीक है। दूसरा हम क्या करेंगे यहाँ इग्नोर हिडन रोज में, जैसे मान लीजिए मैंने इग्नोर हिडन रोज कर दिया, ठीक है, कॉमा मैंने रेफरेंस लिया यहाँ से यहाँ तक। अभी क्या करेगा, देखिए ये इसने क्या किया, ये काउंट करके बता रहा है टोटल कितनी वैल्यू है। तो यहाँ आप जब काउंट करेंगे वन टू थ्री फोर तो ये आएगा थर्टीन, ठीक है। अब मान लीजिए हमने रो को हाइड किया तो ये क्या करेगा, जैसे मैंने यहाँ सेलेक्ट किया, रो को हाइड किया, तो अब ये सिर्फ यहाँ से यहाँ तक के ही वैल्यू को काउंट करके बता रहा है, ठीक है। तो इस तरह आप परफॉर्म कर सकते हैं। अगर आपको सम करना है, एवरेज निकालना है, मिन निकालना है, मैक्स निकालना है, मिड निकालना है, तो इसी तरह आप सेम लॉजिक लगाएंगे, सारा कुछ सेम रहेगा और इसे आप परफॉर्म कर सकते हैं। तो आपको पता ही चल गया होगा कि हमारा aggregate formula कितना पावरफुल है। तो दोस्तों Video अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारी हर Video की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। Video को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट Video में। जय हिंद।